हरे कृष्णा फ्रेंड्स, तो आज हम चर्चा करने वाले हैं कि किस तरीके से स्टार्टअप्स अपना एक्शन प्लान बना सकते हैं, एक अपना रिसर्च रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। खास करके जो लोग ओवरसीज में सेटअप करना चाहते हैं फ्यूचर में, उनके लिए तो ये बहुत ही यूजफुल वीडियो होगा। देखिए दोस्तों, चार इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जो हमको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला market research. बहुत सारे स्टार्टअप्स को यही लगता है कि मैंने मेरा कंट्री चूज कर लिया, इसके, इसके लिए मेरा market research हो गया। लेकिन दोस्तों ये इतना इनफ नहीं है। उस कंट्री में आप काम कैसे करेंगे, क्या बिजनेस स्ट्रैटेजी होगी, ये भी समझना ज़रूरी है। दूसरा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है वो है प्राइस रिसर्च। किस तरीके से हमारी pricing research होनी चाहिए, क्या-क्या इनके डिफरेंट पैरामीटर्स है, मॉड्यूल्स है, ये हम भी इस वीडियो में समझने का कोशिश करेंगे। तीसरा है ओवरसीज टूर्स। कब स्टार्टअप्स को ओवरसीज टूर करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे स्टार्टअप्स हमारे पास आते हैं कि सर हम तो फॉरेन विजिट करके आए, अब हमारे पास सफिशिएंट पैसा नहीं है राइट बिजनेस करने के लिए, अब आप बताएं कि कैसे हम कार्य करें। तो कब हमको ओवरसीज टूर्स और ट्रेड फेयर करना चाहिए, उससे पहले क्या ऐसे प्रिलिमिनरी स्टेप्स है जो हमको वर्कआउट करना चाहिए फ्रॉम our home या ऑफिस, ये हम समझने का कोशिश करेंगे। और चौथा कि क्या हमारे एक्शन स्टेप्स रहने चाहिए, क्या इनका एक फ्रेमवर्क होना चाहिए कि जिसे हम एक शुरुआत से ओवरसीज रिसर्च का प्लान या सेटअप प्लान तक पहुंच पाए, जहां पर हमारी प्रॉफिटेबिलिटी और ऑल कॉस्टिंग और ऑल आइडियाज हम एग्जीक्यूट कर पाए, that we are going to take a specimen of a product and then we are going to work upon it. दोस्तों बहुत ही प्रैक्टिकल वीडियो रहने वाला है, तो बिना किसी टाइम वेस्ट किए सीधा हम शुरू कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपके समक्ष में लाया हूं action plan for startup exporters establishing an overseas importing business. देखिए दोस्तों, ये सभी के लिए यूजफुल है। जरूरी नहीं है कि सारे प्लान्स के स्टेप्स आज ही आप ले लें, एक्शन स्टेप्स। आप ये प्लान को डाउनलोड कर सकते हैं और स्टेप बाय स्टेप समझ सकते हैं कि मेरे को किस तरीके से आगे बढ़ना है और कब जो है मैं ओवरसीज सेटअप के स्टेज में पहुंच सकता हूं। ये सारे के सारे एक फ्रेमवर्क के रूप में मैंने आपको दिया है, जहां पर आप स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो आप प्रॉपरली अपना बिजनेस शुरू कर पाएंगे। इसमें सबसे पहला स्टेप स्टार्टअप के लिए ये आता है कि वो pricing एनालिसिस करे फॉरेन का, राइट, कि विदेशों में मैं जो प्रोडक्ट सेल करना चाह रहा हूं वो कैसे और किस प्राइस में मेरा सेल हो। इसके लिए मेरे वीडियोस का लिंक भी दिया है, सजेस्टेड वीडियो लिंक्स, वो आप चेक करके और नॉलेज ले सकते हैं और यहां पर आप वर्कआउट कर सकते हैं।
फॉरेन कंट्री में डायरेक्टली अगर आप विजिट करते हो इस हेतु से कि मैं प्रोडक्ट रिसर्च करूंगा, राइट, तो आपकी विजिट जो है वो मैं कहूंगा कि वैलिड है। लेकिन ये क्या Startup को करनी चाहिए इतना ज़्यादा पैसा दे के? तो this option just to research about the product, right, और उसके लिए फॉरेन कंट्री जाएं तो ये इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि हमारे पास और भी वेज हैं जहां पर हम अच्छे प्रोडक्ट्स की तरफ पहुंच सकते हैं और जब रिक्वायर्ड हो at the time of doing the business तब हम फॉरेन कंट्री जाएंगे तो ये ज़्यादा वैलिड होगा, right. After having the analysis of the product, जो हम एक प्रोडक्ट का सैंपल लेके भी करेंगे, हमारा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा bird eye view analysis, right. तो उस स्टेज पे हम ये पहुंच पाएंगे कि वे, कौन से प्रोडक्ट्स जो है वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, जिसके ऊपर हम और डिटेल से कॉस्टिंग में वर्कआउट करें। थर्ड हमारा स्टेज होगा कि हम शिपमेंट डेटा एनालिसिस करेंगे, यानी कि दूसरे एक्सपोर्टर्स कैसे काम कर रहे हैं ये हम एनालिसिस करेंगे। ये एनालिसिस से आपको पता चलेगा कि मैं जो बायर को मेल भेज रहा हूं मुझे रिप्लाई क्यों नहीं आ रहे हैं, राइट। क्या मुझे ऐसा करना चाहिए कि मुझे रिप्लाई आवे? इनफैक्ट मुझे क्या डायरेक्ट Export करना चाहिए बायर को, या मुझे खुद ही मेरे नेटवर्क में काम करना पड़ेगा, खुद ही सेटअप करना पड़ेगा पहले से, राइट। तो ये हम इस वीडियो में के माध्यम से समझने का कोशिश करेंगे। हमारे लिए फर्दर इंपॉर्टेंट स्टेप्स ये रहेगा, राइट, कि हम वहाँ का इंपोर्टिंग एनालिसिस करें कि किस तरीके से Export costing के साथ साथ उन देशों में और क्या एक्चुअली खर्चे लगते हैं, ये हमारे लिए जानना ज़रूरी है। पहले ओवरसीज सेटअप कॉस्ट लास्ट में हम रखेंगे, लेकिन इससे पहले मेरे मंथली वहां पर क्या कॉस्टिंग होंगे, राइट, क्या मेरा मेंटेनेंस रहेगा, राइट, ये जानने के लिए ज़रूरत है, क्योंकि वो डायरेक्टली प्रॉफिटेबिलिटी में इंपैक्ट करेगा। सेटअप कॉस्ट तो एक बार होता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो हम डिटेल से प्रोडक्ट का एग्जाम्पल लेके हम समझने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये फ्रेमवर्क आप डाउनलोड करके अपने पास रखिएगा और इसमें रेगुलरली आप वर्कआउट करिएगा, ये बहुत यूजफुल होने वाला है। तो पहला स्टेज में हमने एक प्रोडक्ट यहाँ पर लिया है जो हमने एक सोचा, right, after doing some basic analysis कि चलो हम साबुन का काम करते हैं और केनिया हमने मार्केट चूज किया, ठीक है। तो सबसे पहले हमने वहाँ पर गूगल सर्च किया कि e commerce store in Kenya, ताकि हम ऑनलाइन जो स्टोर्स है वहाँ पर हमारे प्रोडक्ट्स के भाव चेक कर सकें। फिर हमने सर्च किया buy soap online in Kenya, right. हमको ऑनलाइन कुछ वेबसाइट्स मिले लेकिन वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं था। अब हमारे पास ये भी एक ऑप्शन था कि हम उन देशों में जाके सोप्स के बारे में और रिसर्च करें। लेकिन यहाँ पर हमने एक स्मार्ट स्टेप लिया, हमने प्रैक्टिकली वर्चुअल असिस्टेंट को हायर किए, हमने उनको कुछ चार्जेस दिए और उनको हमने काम पे लगाया। हमने वर्चुअल असिस्टेंट को कहा कि आप हमको रिसर्च और एनालिसिस करके दो regarding certain products, right, Kenya के। तो हमने केनिया के वर्चुअल असिस्टेंट हायर किए और उन्होंने हमको रिपोर्ट सबमिट किया। तो हमने उनको जिस तरीके से कहा था कि आप यहाँ कौन से प्राइस में सोप्स जो है वो सेल हो रहे हैं, हमने उनका लोकेशन भी मांगा और हमने उनका एड्रेस भी मांगा, राइट। तो हमने इंट्रोडक्टरी एनालिसिस किया, इसमें हमने काफ़ी उनके पास से फ़ोटोज़ भी मंगाए कि आप स्टोर में जाके फ़ोटोज़ जो हैं वो आ, हम आ, आप, आप हमको भेजें। तो उन्होंने हमको सीलिंग में सारे प्राइजेस भी दिए और उन्होंने काफ़ी प्रोडक्ट्स के हमको फ़ोटोग्राफ्स भी भेजे, राइट। तो हमने ये चेक किया कि कौन से स्टोर पे ये प्रोडक्ट्स सेल हो रहा है। लेकिन जब हमने इंट्रोडक्टरी रिसर्च किया तो हमको दो तीन कंक्लूजन मिले फ्रॉम द वर्चुअल असिस्टेंट. उन्होंने हमको बताया कि यहाँ पर जो सोप्स की बिक्री हो रही है वो उनकी ब्रांड क्वेरी ज़्यादा है, यानी कि कस्टमर आ रहे हैं और वो स्पेसिफिक ब्रांड का ही सोप ले रहे हैं। नए नए जो सोप्स आ रहे हैं इनकी बिक्री नहीं हो पा रही है। ये हमको वहाँ के उनके स्टाफ से जानने को मिला। उन्होंने हमने सुझाव भी दिया कि आप अगर करना चाह रहे हो नया काम में वर्कआउट करना है, मतलब कि नया बिजनेस में वर्कआउट करना है, तो आप डिटर्जेंट कैटेगरी में वर्कआउट करें। तो उन्होंने हमको ये रिपोर्ट दिया, तो हम डिटर्जेंट, लॉन्ड्री सोप और ऐसे कैटेगरी में ऊपर रिसर्च करना शुरू किया। तो तब हमने देखा कि यहाँ पर ये प्रोडक्ट्स में काफ़ी काम हो सकता है। इसमें हमने एक और चीज़ हमने ऐड की कि हम ओरिजिन भी जानें कि किन देशों से ये सामान आ रहा है, मतलब कि प्रोडक्ट में ओरिजिन कंट्री क्या है। तो जब हमने वहाँ पर ये रिसर्च किया, प्रैक्टिकली उन लोगों ने जब वहाँ पर बातें की, राइट, स्टोर वेंडर से, वहाँ के स्टाफ से, क्योंकि वो अपनी लैंग्वेज में अच्छी तरीके से कम्युनिकेट कर सकते हैं, और जब उन्होंने डे टू डे रिपोर्टिंग हमको देना शुरू किया तो हमने ये जाना कि वहाँ पर जो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स है, अगर इंडिया का पीछे थप्पा लगता है तो वो कंपैरेटिवली उनके भाव कम हो जाते हैं। लेकिन जो फॉरेन कंट्री, दूसरे कंट्री से जब जब सामान आता है तो वो कंपैरेटिवली ज़्यादा रेट हो जाता है। देखिए यहाँ पर इंडियन ओरिजिन है, वो 75 सीलिंग है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये प्रॉफिटेबल नहीं है, ये भी प्रॉफिटेबल है, लेकिन एक और स्ट्रेटेजी के ऊपर भी वर्कआउट किया जा सकता है कि हम थर्ड कंट्री में हमारा फर्म एस्टैब्लिश करके यहाँ पर माल शिप करें, राइट। तो ऐसे भी स्ट्रेटेजीज के ऊपर वर्कआउट होता है। लेकिन एनीवेज हम एक जनरल कंक्लूजन की तरफ पहुँचे हैं जो हम आगे आपको रिसर्च में शेयर करना चाहेंगे। तो दोस्तों, कहने का मेरा मतलब यह है कि ज़रूरी नहीं है कि हम उन देशों पे जाएं बड़े-बड़े खर्चे करके रिसर्च करने के लिए, हम वीए से बहुत सारा रिसर्च करवा सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर मैंने रिसर्च रिपोर्ट बेसिक लेवल के सबमिट किए हैं जो आप जाके गो थ्रू कर सकते हैं।
अब हमारा सेकंड स्टेप आता है कि प्रोडक्ट्स का bird eye view profit analysis करना। उनके मैंने फॉर्मूलाज भी दिए हैं। टेक्निकल कैलकुलेशन में मैं जाना नहीं चाहूँगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे आर्टिकल में आप जा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे आपको बताना चाहूँगा जो आपके लिए बहुत ही वैल्यूएबल होंगे, चाहे आप कोई भी प्रोडक्ट में रिसर्च करें। तो at a first glance right, हमने आईएनआर से एक एवरेज प्राइस निकाला कि कितने प्राइस में हमको मिल सकता है और हम कितने में वहाँ पर बेच सकते हैं, राइट। तो हमने एक एवरेज निकाला कि ये ट्वेंटी थ्री रुपी में, राइट, हमको ये प्रोडक्ट मिल सकता है और सेवेंटी फाइव में हम ये सेल कर सकते हैं। यानी कि इनको हमने सीलिंग में भी कन्वर्ट किया तो ये होता है फोर्टी पॉइंट फाइव, राइट, सीलिंग के हिसाब से। और जब हमने डिटर्जेंट प्रोडक्ट्स का कंपेयर किया, राइट, तो ये तकरीबन जो है हमारा फिफ्टी में हो सकता है हमारा कंप्लीट सोर्सिंग, और अल्टीमेटली हम उसको वन नाइन्टी नाइन में सेल कर सकते हैं। यानी कि जो हमारे परसेंटेज डिफरेंस है वो टू नाइन्टी एट परसेंट। दोस्तों आपको पता होगा, शायद आपने काफ़ी यूट्यूब वीडियो में देखा होगा कि भारत में प्रोडक्ट और आप विदेश में बेचो तो तीन सौ टका मार्जिन, चार सौ टका मार्जिन। लेकिन दोस्तों ये क्या है, ये एक जस्ट परसेंटेज डिफरेंस है, ये एक्चुअल प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है, राइट। आगे हम समझेंगे कि एक्चुअल प्रॉफिटेबिलिटी क्या होती है। अब हमको करना है शिपमेंट डेटा एनालिसिस कि ठीक है, हमने वहां पर तो देख लिया कि विदेशों में क्या-क्या भाव में बिक्री हो रही है, राइट, कौन से ओरिजिन प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, उनके क्या प्राइसिंग है, लेकिन इंडिया के जो लोग, इंडिया के जो exporter Export कर रहे हैं वो कौन से भाव में Export कर रहे हैं, ये भी जानना ज़रूरी है। क्योंकि दोस्तों ज़रूरी नहीं है कि जो आप सोच रहे हो इसी तरीके से यहाँ पर आपको पोर्ट डेटा एनालिसिस मिले। तो यहाँ पर मैंने कुछ स्नैपशॉट्स, राइट, पोर्ट डेटास के साइट से जो निकाले हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर जब आप देखेंगे तो जो प्रोडक्ट्स जो भाव में Export हो रहा है वो ऑलमोस्ट इंडिया के रेट है, ये थोड़े प्रॉफिटेबल है, ज़्यादा नहीं। तो जो हमने देखा कि इसमें मार्जिन हमको तीन सौ टका मिल सकता है या eighty ninety percent hundred percent margin मिल सकता है, जो सोप के कैटेगरी में था, ब्यूटी सोप्स में, ऐसा बिल्कुल यहाँ पर नहीं दिख रहा है। हार्डली एक से तीन परसेंट प्रॉफिट मार्जिन दिख रहा है, या फिर जो प्रोडक्ट जा रहा है वो बहुत ही भाव टू भाव या कम रेट में जा रहा है। दोस्तों यहाँ से हमको ये समझ में आ गया कि उनको कॉल और मेल करने का कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे मेल के वो कभी रिस्पॉन्स नहीं देंगे क्योंकि वो बिल्कुल ही अलग तरीके से काम कर रहे हैं, दोनों जगह वो खुद ही हैं। वो अपना ड्यूटी बचाने के लिए, कॉस्टिंग बचाने के लिए कम प्रॉफिट मार्जिन में Export होते हैं, और वो लोग फॉरेन कंट्री में जो पैसा कमाते हैं उसमें से अपना अल्टीमेटली प्रॉफिटेबिलिटी रखते हैं। तो उस केस में उनके लिए इनवॉइस में प्रॉफिट इंपॉर्टेंट नहीं होता। इसी कारण हम पोर्ट डेटा में देखते हैं कि काफ़ी भाव टू भाव या भाव इंडिया से भी कम रेट में Export हो रहा हो।
अब जब ऐसा केस हो रहा है कि जहाँ पर ऑलरेडी राइट जो शिपमेंट हो रहे हैं वो कम रेट में हो रहे हैं, तो फिर हमको रीवर्क करना पड़ेगा ओवरसीज pricing के ऊपर। तो ओवरसीज pricing के ऊपर सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि इंडिया के शिपमेंट के खर्चे और वहाँ के इंपोर्टिंग के खर्चे, वेयरहाउसिंग के खर्चे क्या-क्या होंगे। तो मैंने सारे यहाँ पर नोट डाउन करने के कोशिश की है और हमने एक्चुअल में काफ़ी सारे एजेंसीज को, काफ़ी सारे हमने लोगों को अप्रोच करके राइट ये pricing के ऊपर हम आए हैं। हालांकि एस्टिमेटेड फिगर है, टाइम टू टाइम ये चेंज होता है, लेकिन तकरीबन हमने ये कैलकुलेट किया तो जिस एरिया पे हमको वर्कआउट करना है जो प्रॉफिटेबल होता है वहाँ पर तकरीबन डेढ़ लाख रुपए का तो मंथली एक्सपेंस आ जाएगा, क्योंकि हमको स्टाफ भी रखना पड़ेगा, वेयरहाउस फी भी देना पड़ेगा, काफ़ी हमारे खर्चे हैं जो यहाँ पर मैंने मेंशन किए हैं। सारी कॉस्टिंग हमने की, तो सारी कॉस्टिंग में हमने एनालिसिस किया कि क्या एक्चुअली हमको अगर हम फुल कंटेनर भेजें, राइट, हम सोप का भेजें या फिर हम, यानी कि ब्यूटी सोप का या लॉन्ड्री सोप का, तो कितनी प्रॉफिटेबिलिटी हमको मिल सकती है, कितना कंटेनर में हम गुड्स डाल सकते हैं, क्या हमारे रेवेन्यू रहेंगे, मार्जिन्स रहेंगे, ये यहाँ पर मैंने आपको मेंशन करने का कोशिश किया है। इसी तरीके से आप अपने प्रोडक्ट्स में भी अप्लाई करके वर्कआउट कर सकते हैं। ठीक है, ये बहुत आपके लिए यूजफुल होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप चेकआउट करेंगे तो उसमें हमने ब्यूटी सोप्स में ज़्यादा मार्जिन्स कमाया है और लॉन्ड्री सोप्स में हमको ओवरऑल कम मार्जिन्स मिला है, क्योंकि ब्यूटी सोप्स की एक्सपेंसिव रेंज थी compare to the laundry bar, तो ऑब्वियसली बात है कि ये चेंज हमको मिलेगा। अब दोस्तों केवल आपका प्रॉफिटेबिलिटी वन मंथ का इनफ नहीं है, हमको ये भी चेक करना पड़ेगा कि अगर प्रोडक्ट इंस्टेंट नहीं बिके, क्योंकि हमने स्टोर पे रखा या होलसेल के लिए मार्केट में उतारा, तो ज़रूरी नहीं है कि तुरंत बिके। अगर आपका सामान ब्यूटी सोप एक महीने में सेल हो जा रहा है सारा, तो तो आपको 54.2% मार्जिन है। लेकिन थ्री मंथ में अगर ये सेल हो रहा है तो तकरीबन हमारे मार्जिन ड्रॉप हो गए, क्योंकि हमारे कुछ खर्चे तो स्टेडी थे, तो यहाँ पर 50.1%। और देखिए तीन छः महीने के बाद अगर सेल हो रहा है ब्यूटी सोप तो 44 और लॉन्ड्री सोप अगर सेल हो रहा है छः महीने बाद तो केवल 18% का मार्जिन है। तो दोस्तों इतना डिफरेंस क्यों आया कि हमने यहाँ पर जब चेक किया था तो जो हमारे लॉन्ड्री सोप्स थे उनके मार्जिन तो एकदम हाई थे, हमारा 300 टका वाला मार्जिन वाला प्रोडक्ट था, तो 300 टका वाला मार्जिन हम क्यों 3 टका पे आ गए? अगर मंथली चेक किया जाए तो 3 टका पे आ गए, आ गए। क्यों? क्योंकि हमने जो प्रोडक्ट Export की थी, राइट, लॉन्ड्री सोप, वो एक्चुअल में पर कंटेनर के हिसाब से अगर हमने उसको स्टफ करने का कोशिश किया तो वो लो वैल्यू कंसाइनमेंट हो रहा था as compare to beauty soap. जैसे मैं आपको उदाहरण दूं कि आप पफ्ड राइस Export कर रहे हो जो हार्डली आपका फिफ्टी थाउजेंड टू एक लाख रुपए का पूरा कंटेनर होता है, राइट। और उसी सामान को आप सेल करने के लिए तीन महीना लगा देते हो तो अल्टीमेटली क्या होगा कि आपको मार्जिन्स कुछ मिलेगा नहीं उसमें। लेकिन अगर उसी कंटेनर में आप अगर ब्यूटी सोप Export करते हो तो कंटेनर कॉस्टिंग सेम रहेगी, वेयरहाउस के खर्चे सेम रहेंगे, सैलरी सेम देनी पड़ेगी आपको, लेकिन ultimately what you you will do, you will be able to earn more profit. तो यही चीज़ है कि कितना फास्ट आप प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो, ये इंपॉर्टेंट है। और दूसरा ये है कि कितने वैल्यू का आप प्रोडक्ट्स वहाँ पर लेके जा रहे हो, क्योंकि सारे खर्चे सेम लग रहे हैं, राइट। तो ये हमको ध्यान रखना है कि उसी कंटेनर में, उसी ड्राई कंटेनर में, राइट, अगर हम थोड़े हायर वैल्यू गुड्स ले जाएं और उसको हायर मार्जिन्स में, लिटिल हायर मार्जिन्स में सेल कर सके तो हम एक्चुअली ये मॉडल के ऊपर वर्कआउट कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं ये कैलकुलेट नहीं करते, उनको यही लगता है कि प्रोडक्ट मेरा तुरंत बिक जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर अच्छी प्राइस में सेल करना है तो ऐसे नहीं होता कि तुरंत ही बिक जाए। होलसेल में भी स्टूडेंट्स को वहाँ पर टाइम लगता है चीज़ों को एक्सप्लोर करने में, उसके लिए वहाँ पर मार्केटिंग के भी खर्चे और एडिशनल आपको होंगे। ये सारा चीज़ क्लियर होने के बाद फिर हम सेटअप का बारे में सोच सकते हैं। बहुत सारे लोग सेटअप यहाँ से करवाते हैं, जो सबसे बड़ी गलती है। सेटअप अगर यहाँ से सारा करवाएंगे तो आपको अठारह परसेंट जी एस टी लगेगा यहाँ की कंपनी से। इसलिए it is always advisable कि सेटअप के लिए आप वहाँ की एजेंसी से, वहाँ के सीए से, राइट, आप करवा सकते हैं और इसके बारे में जानकारी आप एम्बेसी से ले सकते हैं, इंडियन एम्बेसी से, ठीक है। तो ये आपको एवरेज जो है ये इतनी कॉस्टिंग आ रही है और जैसे four to five lakh rupees में कॉस्टिंग आपकी हो रही है, राइट, सेटअप की। लेकिन दोस्तों ये ध्यान रखेगा कि यहाँ पर हमने बहुत ही बड़ा एलिमेंट है मार्केटिंग एक्सपेंस। ये जब आप मार्केटिंग एक्सपेंस भी जोड़ेंगे, राइट, तो अल्टीमेटली आपकी प्रॉफिटेबिलिटी और कम होगी। तो I hope दोस्तों कि काफ़ी सारा फूड फॉर your thought मिला होगा, राइट, आपको इस वीडियो से। और ख़ास करके दोस्तों ये ध्यान रखिए कि एक प्रॉपर रिसर्च करें, ये रिसर्च रिपोर्ट आप डाउनलोड करें, हमारे रिसर्च के वीडियोस देखें, आप अलग-अलग मार्केट, अलग-अलग प्रोडक्ट्स के बारे में ऐसा रिसर्च करने का कोशिश करें। And then you come upon the final product, right, कि किस तरीके से वर्कआउट हो। भले इस रिसर्च में आपके कुछ चार्जेस जाए वो चलेगा, लेकिन डायरेक्ट फॉरेन चले जाएंगे उसमें लॉस ज़्यादा है, रॉन्ग ट्रैक में चले जाएंगे तो पूरा आपका बिजनेस मॉडल ही फेल हो सकता है, राइट, आपको एंड में जाके पता चलेगा। बेहतर है कि पहले से अच्छा रिसर्च कर लो, इससे आपका लॉन्ग टर्म में बेनिफिट आपको मिलेगा। दोस्तों कभी भी 300-400 परसेंट वाले मार्जिन में हमको सोचना नहीं है, हमको स्टेबल बिजनेस करना है, प्रॉफिटेबल बिजनेस करना है, लॉन्ग टर्म बिजनेस करना है। इस तरीके से आप सोच से वर्कआउट करिए जहाँ पर हम वाकई वाकई में एक यूनिक सेलिंग पॉइंट दे पर वर्कआउट कर सके और कस्टमर को अच्छे प्रोडक्ट्स को, एक वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स उनको दे सके। तो बस दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय Shri Krishna, have a nice day and good bye. Make sure दोस्तों अपना रिसर्च रिपोर्ट मुझे ज़रूर भेजिएगा, ठीक है, बाय बाय।